दोस्तों आज एक ऐसे और्जधिय पत्ते के बारे में जानकारी शेयर कर रही हूँ जो कि जायतर हम सब के रसोई घर में होता है हमारे खाने के स्वात खाने की खुश्बू को बढ़ाने के साथ ही साथ ये जो तेज पता होता ना बेलीफ ये हमें कई बिमारीों से बचाता है चाहे अल्जाइमर की बिमारी हो चाहे सर्दी जुकाम हो चाहे बदन दर्द हो चाहे जोडों में दर्द हो चाहे दांतों में दर्द हो या फिर चाहे हो डाइबिटीस की बिमारी मदुमे की बिमारी को जड़ से समाप्त करते हैं ये पत्ता किस तरह से इनका प्रयोग करना है किस तरह से जोडों के दर्द के लिए ओईल बनाना है सारी चीजें वीडियो में शेयर करूँगी दोस्तों और ये एक मसाला है जिसका इस्तमाल हम लोग खाने में करते हैं एक आयुरवेदिक मेडिसिन भी है आयुरवेद में बे लीफ का तेज पते का बहुत जादा महत्व होता है तेज पते के तेल को यदि आप अपने बालों पर लगाएंगे ना आपके बालों का ज़र्णा बंद होगा बालों की लंबाई बढ़ेगी आपके स्केल्प में यदि डेंडरफ रूसी की समस्या है तो वह भी दूर होगी इसके अलावा जिन लोगों को बहुत साथा सरदर्द होता है या माइग्रेन की परिशानी है उन्हें भी तेजपत्य का तेल जरूर लगाना चाहिए आगे वीडियो में सारी चीजे बताऊंगी अभी तो मैं यहाँ पर क्या कर रही हूँ कुछ तेजपत्य की यह पत्यां ले रही हूँ बेलिफ्स की जिन्हें मैं क्रश कर रही हूँ आप चाहे तो काट सकते हैं तोड सकते हैं हाथों से आपको बारीक टूटी हुई चाहिए तेजपत्य का पाउडर बनाते हैं दोस्तों लोग इसी तरह से तोड कर ग्रैंडिंग जार में डाल कर आप इसका पाउडर बना ले यदि दाटों में दर्द है, दाटों में कीडा लग गया है दोस्तों, मसूडों में सूजन आ गई है, तो आप तेज पत्ते के पाउडर से मंजन करेंगे ना, आपके दाट मोती जैसे सफेध हो जाएंगे, एक बार करके देखें, बहुत ही सस्ता आता है, बहुत ही किफायती है दोस्तों, आपके दाटों में जो सफेधी आएगी ना, दाटों की सफाई के लिए बहुत बेस्ट है, तेज पत्ते का पाउडर, या फिर आप इन पत्तों को पानी में उबाल कर इस पानी को पिएंगे, मोटापा कंट्रोल होता है, बढ़ते हुए वजन से परिशान है दोस्तों, तेज पत्ते का पानी, सुभा पिएं, खाली पेट पिएं, गरम गरम पिएं, इतना फाइदे मन्द, जो आइन पेज से आपको आराम मिलेगा, चाहे घुटनों का दर्ध हो, कमर का दर्ध हो, या फिर आपकी गर्दन का दर्ध हो, ये इतना जादा फाइदे मन् तमाल रिख्ष होता है उसके पत्ते होते हैं और हम तक इन पत्तों को सुखा कर बेचा जाता है दोस्तों जब सूख जाते हैं तब आते हैं और इनका प्रेयोग हम लोग मसाले के तौर पर करते हैं परन्तु ये बहुत बढ़िया एंटी ऑक्सिडेंट से भरपूर होते हैं इ तेज पत्ते का प्रेयोग किया जाता है दवाई के रूप में मधुमे के लिए तो आधा चम्मच इसका चूर्ण रोज ले पीस ले पाउडर बना ले और आधा चम्मच पाउडर गरम पानी में डाल कर ले ठंडे में भी ले सकते हैं परन्तु जिने गठिया अर्थराइट उसे बचाएगा दोस्तों जिने इनफर्टिलीटी की प्रॉबलम है उनके लिए बहुत फाइदे मंद है इनफर्टिलीटी को इंप्रूफ करता है ये इतना जादा फाइदे मंद है इसके अलावा आप तेज पत्ते के तेल से यदी मालिश करते हैं कही नसों में कमजोरी आ इसा वाला काम रहता है उनके पैरों में नसों का गुच्छा इकटा हो जाता है नीले और बैगनी रंग की नसे पैरों पर दिखाई देती है गुच्छे की तरह दोस्तों बहुत तकलीफ होती है बहुत ज़्यादा पें रहता है आप तेज पत्ते को पानी में उबाल कर उस लगभाड चे रुड़े हुए हैं उस पानी को गरम करना है फिर चान कर पीना है यदि टेज पत्ते को भीगाना भूल गहा है तो आप इहां पर आप चुर्ण डाले उबाल ले चानले और फिर आप इसे पी सकते कोलेस्ट्रॉल को control करता है जो high-bpk patient है वे भी ले सकते हैं जो hard patient है वे भी तेजपत्य का पानी ले सकते हैं तमाल वृक्ष का ये जो पत्ता है ना दोसों और ज़िक गुणों से भरपूर है हमारे पेट को अच्छा रखता है दोसों पेट से चुड़ी हुई कई बिमारियां दूर होती हैं और एक तेजपत्ता आप शाम के समय अपने घर पर जला दें यह तो बहुत सस्ता आता है दोस्तों हम लोग सब आसानी से ले सकते हैं आप देखेंगे आपके घर पर मक्ही मच्छर बिल्कुल भी नहीं आएंगे इतना फाइदे मंद है और शाम के समय जो इसका धुआ बहुत अच्छा होता है और फाइदे मंद भी होता है दोस्तों किड्नी की सफाई करता है इसका पानी पीने से किड्नी अच्छी रहती दोस्तों और आप इसे ले फिडिंग वाली जो माता है वे भी इसे ले सकती यह इतना बन्द है टीबी की बिमारी को खत्म करता है एक नैचरल पेंड किलर का काम करता एंऺ और साथी साथ दोस्थो मैं ने तेजपत्य को पानी में डाल कर अची तरह से बौईल कर लिया है चान लेना है और आपको इसे पीना है चाहे आयो वेध से अत्ति दवाईओं को बनाने में इसका इस्तमाल किया जाता है जिन्हें गैस की परिशानी है कबज की परिशानी है उनके लिए रामबान है दोस्तो मा स्पेश्यों में जो एठन अकड़न-जकड़न होती है उसे ठीक करता है दोस्तो एक anti-cancer की तरह काम करता है, cancer की कोशिकाओं को बढ़ने से रोकता है, तेज पते की चाय या तेज पते का पानी जो भी आप चाहें कह सकते हैं, एक natural pain killer का काम करता है, इसके तेल से अगर आप मालिश करेंगे तेल बनाने के लिए क्या करना है, यहाँ पर आप अपने पसंद का कोई भी तेल ले सकते हैं, सरसो का तेल ले सकते हैं, आप तिल का तेल ले सकते हैं, एक कटोरी तिल के तेल में या सरसो के तेल में एक चमच तेज पते का पाउडर डाल दें, या तेज पते का पाउडर नहीं बना पाए हैं, तो ऐसी बारी बारी तोड़ कर डाल दें आप, अच्छी तरह से इस तेल को पका लें ताकि तेज पत्ते के सारे न्यूट्रियेंट्स इस ओयल में आ जाएं तिल का तेल भी हमें हड्डियों के दर्द के लिए बहुत फाइदे मन्द है परन्तु नहीं है तिल का तेल तो परिशान ना हो आप मस्टर्ड ओयल का भी यहां पर मालिश करते हैं तुरंट ही आपके आराम मिलेगा दोस्तों इसकी मालिश से इसलिए तो जिने मा небольшane होता ना उन्हें कहा जाता है से से सरकीbell पकाना है जब किस सारे विटामिन् तार्य को पकाना है जब तक इसके سारे न्यूत्रियंट्स इस ओयल में ना आ जाये देखें मैं बीच बीच में इसे हिलाती जा रही हूँ और बहुत अच्छी खुश्बू आ रही है तेज पता जो सरसो तेल में पक रहा है आप अगर पाउडर नहीं है तो टुकडो में डाल सकते हैं हमें तो यह मतलब है कि इसके सारे न्यूट्रियंट इसके अंदर आ जाए और तेज प खान कर भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं बालों में लगाने के लिए आपका बालों का ज़ड़ना रुख जाएगा टेज पत्ता जो हुता हमारे स्केल्फ मेंसे dendroff रूसी की समस्या को दूर करता है, हमारे स्कैल्प को हेल्दी बनाता है, हमारे शरीर के साथ ही साथ हमारी ब्यूटी के लिए भी बहुत फाइदे मंद होता है, बेलीफ तेजपता जोडों में जहां भी दर्द है जॉइंट पेन की समस्या दोसों इस ओइल को लेते जाना है और हलके हाथों से मालिश करना है आपकी मास पेशियों में जो अकड़न है जकड़न है दर्द है वो बिल्कुल ही खत्म हो जाएगा और आपको बहुत ही आराम मिलेगा आप किसी कांच की बॉटल में किसी में भी इस तेल को स्टोर करके रखें से मालिश करके देखें तुरंद ही आपका जॉइंट पेन ठीक होगा तो इस तरह से तेज पत्ते के बहुत से फायदे हैं